अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्ट्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अश्टाकी तो हो गई है और कश्ट भी है अभी कुछ दिन पहले यही भाजपा के लोगों ने आपको बता दूँ मैंने नभी को पढ़ा है अल्ला ने उनको महबूब कहा है उनका दिल इतना साब था कि एक बुढ़ी दादी जो है कुड़ा फेकती थी और डेली उन पर फेकती थी एक दिन वो कुड़ा नहीं फेकी हमारे नभी ने उनका हालचाल इनकी घर गए थे उन्होंने कहा है कि गर पडोसी भूका है वहां ने हिंदू मुसल्मान नहीं बता जाए कुरान में आप नहीं भी देख लीज़ें नहीं है कोई भूका है तो आप खाना नहीं कह सकते एक बार वो मक्का मदिना इसलाम पलाने गए लोगोंनों विरोध किया पत्तर मारे जूते तक में उनके खून पर भर गया था इसलाम के लाश्ट पैगंबर मानने जाते हैं उन्हीं के उम्मत जो है अल्ला की बारगाह में जाएगी सुनवाई होगी है बाजसा तती 73 फिर के हैं इसलाम में उन्हीं के उम्मत जाएगी वह ही बक्षाइस कराएंगे अल्ला ही जानता है मुहमद का मर्तबा लेकिन ये सिर्क इसलिए हो जाता है को सहाब लगाना जो होगी मुहमद सहाब का मर्तबा वो कोई एक सिंगल नाम भी उनका को नहीं लेत खुला है अब लडाई करनी चाहिए दर्म के लिए आज क्यों बीजेपी वालों ने बोला तो आधम की लाई नहीं होगी आज भी तो आएगी नहीं हो रहा है कि इरान ने कहा तो मन लिया भी समझ में आ गई हम भी तो इतिनी देशिला रहे थे कि फ्रीजिल मेंठाइन को न पाने से हराम नहीं थी सदाप यहां हराम की गई उनके उम्मत में हराम की गए उनके सामने हराम की गए उन्हें हराम की उन्हें मुसल्मानों को इदायत दी कि हर वो नसा हराम है तो इस्तलाम में तुम्हारा पायट डगमंगा दे उन्होंने नसा भी हराम कराया थे क्या उन अब बात नभी के सान में गुस्ता के यह तुम्हें अपना दुख बदा रहा था नभी के सान में जो गुस्ता की हुई है उसमें दिल हुए है कि बात इंटर्नल तब तक थी ना जब तक हिंदू और मुसल्मान की बात जब बात नभी और इस्तलाम पर आएगी ना चितने उनको मानने वाले हैं वो सारी कंट्रिया बोलेंगे वो आपको जवाब देना पढ़ेगा इरान का जवाब आ चुका है आस्वासन दिया है भारु इस अब काफी आकरोश नहीं पर आते हैं आप यह बताइए आप सरकार से ठीक है आकरोश में लेकि विदेश मंत्राला के एक बयान यह आया वन्होंने खाया कि यह जो बयान दुकुर्शर्मा ने दिया यह किसी सरकार का बयान ने इंडिविजुल है मैं बतादू भाजपा की परवक्ता है भारत माफी नहीं मांगेगा नित जेपी नडड़ा इस्तीफे के साथ एक पत्रे लिखे देश के प्रधान मंत्री को बहुत बड़ा इसू है मुसलमानी की इसू है इस्लामिक इसू है उसके बाद वो पत्र एक्सेप्ट करें और चा कर सकेगी भाजपा सरकार बुल्डू जो चल सकेगा तिसनेताओं की लिस्त में नाम आ गई पर तो कारवाई कर रहा है देखो एक बतादे तुम जो माईक लगा किया तो इतना अच्छा तुमको ने नभी की बारें बताया फिर भी तुमको लगत ये किसी को नहीं मानते इस लहाबाद के सारे टिंडर मुसलमानों के नम पे हैं सारी मुसलमान लोग पाये जाके चिकरवालों आप हमें समझ बंहें आप एक महंत हैं नर्शिंधा नच्वीम्हंत है वो तो नपरसरमा के खुले आम सापोर्ट में आक है क्कूआ हैं डेखिए दलालों की बात मत किया कर को स्थी मीडिया मैनेज की गई थी लगाओ जाव जहांसी मीडिया मैनेज की गई थी मतलब मीडिया मैनेज होती है यह उनके संदने मताया और सबसे महत्मूल बात नभी के खिलाप एग भी सब्दा परदास्त नहीं किया जाएगा हम अजे सर्थ भी अपना गर्दन कटवा देंगे अगर हम सिव के लिए कटवाएंगे तो हम नभी के लिए भी करवाने को देंग है मुसाले सलाम यहूदियों के पैगंबर इसाले सलाम हिसायों के पैगंबर है हजद मोहमाद साब इस उम्मत के लिए सब हमें पता है हम आगलब रहे नहीं है हम इस्लाम को पूरी तरह से स्टडी करे उए और मैं मुसलमानों को बता दूँ मैं देखतू वीडियो दिखा जरूरी है तो यह कहा जाता है कि पंडी जी पक्षिबॉट इसलाम को आपने पढ़ा है तो लोग कहते हैं कि तलवार के बुनियाद पर इसलाम जो फेला है इसमें क्या कहेंगे दिखें पहली बात तो यह है कि कुछ मुसल्मान बच्चे जो है पत्थर वाजी करने लगें इल कि परियाग राज के लोगों से भी इलाबाद इलाबाद नम का गया चाते हैं परियाग राज के छेत्रात करता हूं कि सबी संरोथ करता हूं मुसलमान भाईयों से कोई भी ऐसी खट्णा ना करें ठोगए जो आसममेद्धानिको के बाल योगी आपके खिड़ा भी जाएrito करते हैं उनको पर सक्क्त कारवाई करते हैं यह讲 है पर strict सब्सक्राव करत एक परफल कते हैं कर रहा है पौलिस पर यह साब झिख रहा है यह फिख रहा है इसका भिन बोड़ करते हैं अब आप अपके वहाद की दोसी है किसे तरह में बनित किया गया नभी के बारे में हादीष की एक लाइन बोली हैं हादीष में जो लिखा है उसको पुरा पड़ती ही तो तब वो समझ आती कि कि छे साल और नौ साल में अंतर क्या होता है काउना सिस्टेम हमारे यहाँ ही चलता है एकसेट करना हमारे अब साधी होती तो गोर्ना देती है अजाता पहले गाओं में तो दो चार साल बाद नभी के शान में आपकर नशार गुस्ताखी हो गई है और लोग उसका पिरोज़ मतलब अब हुट फूट के रोएंगे तम मानोंगे क्या के खुष्естоक है नहीं मान सब्क्ते रहें थे कि उसाका पुरुद करते हैं आप इंधू करते हैं शांती बनाए रखो हिंदूऊं से उमिद करते हैं सांती बनाई रखो असु क्यों आख क्योंकि आपने ही बैयान दिया था अब आज हमारे जितने भी हुआ ले लेंगे थोड़ा भावुक है इसे जादा आप सको डिस्टरब भी निकरेंगे ये कहेंगे कि क्या चाहते हैं किस तरकी कारवाई आखिर हो जाए जेल जेल जिदा जेल भेजिए और लिखे दाद वसंदे भाजपा को आप लिखे दाद वसंदे कि ना ज्यान बापी उठे कि अब हिंदू-मुसल्मान कभी देश में नहीं होगा अगर वह आजबन देते हैं तो हम अपना भी रोद घज़म करेंगे